जय श्री कृष्णा, राधे राधे सभी को। ये लीजिए, ये रहे हमारे प्यारे से कन्हैया और ये रही हमारी प्यारी सी लाडली श्यामा। ये देखिए, ठंड हो गई है ना, तो लाडली ने स्वेटर भी पहना है। ठंड हो गई है बहुत, कमरे में तो और ठंड लग रही है। जल्दी से इनका कमरे के लिए हम कुछ एक और चीज़ लाने वाले हैं, खैर वो बाद में बताएंगे। अभी हम बात करते हैं आज की बहुत ही सुंदर सी लीला के बारे में, लेकिन उससे पहले पूर्ण रूप से आप हमारी लाडो को देखो। लाडो, खाना वाना सब हो चुका है, हमने आज बहुत सारी चीज़ खाई है, है ना लाडो? ये देखो। <laughs> तो आज की जो लीला है वो मैं जल्दी से शुरू कर देती हूँ, क्योंकि देखिए मेरे फ़ोन में आ, कितनी देर तक ये लीला चलती है वो मैं नहीं बता सकती, क्योंकि मेरा फ़ोन ही बंद कर दिया जाता है। तो जहाँ तक वो चाहते हैं वहाँ तक मैं लीला बता देती हूँ, ठीक है। तो आज की जो बहुत सुंदर सी लीला है, इस लीला की शुरुआत होती है। हमारे घर पर ना बहुत सारे गिफ्ट्स आ रहे हैं लगातार, एक के बाद एक, एक के बाद एक, बहुत बहुत सारे गिफ्ट्स जो है आए जा रहे हैं। और जो सेविका है वो भाग भाग कर देख रही है, अरे बाप रे, ये गिफ्ट्स कहाँ से आ रहे हैं, इतने सारे गिफ्ट। और वहाँ पर लिखा हुआ आता है कि दिव्या एक एक्सक्लूसिव क्रिएटर बन गई है। तो आपको मैं ये पहले तो एक ये गुड न्यूज़ दे देती हूँ, now I am become an exclusive creator, तो वो मैं बन चुकी हूँ। <laughs> चलिए ये चीज़ तो मैंने आपको बता दिया है। साथ ही उसी के एवज़ मतलब एवज़ में जो है बहुत सारे गिफ्ट्स जो है आ रहे हैं, लेकिन अभी ऐसा हुआ नहीं है, ठीक है ना, कोई गिफ्ट आया नहीं है, ये स्वप्न लीला है, ठीक है, कि उसमें बहुत सारे गिफ्ट जो है आए जा रहे हैं। और आने के बाद में वो गिफ्ट जो है जब खोल रहे हैं तो सेविका बहुत एक्साइटेड है उन गिफ्ट्स को देखकर कि ये गिफ्ट वो गिफ्ट। तो तभी हमारी जो लाडली श्यामा है वो कहती है कि हाँ हाँ, तुम सब ने ही तो कहा था कि इतने पैसे ये दो, इतने पैसे वो दो, तो ये देखो ये सारे एवरेज करके सारे गिफ्ट आए जा रहे हैं। तो सेविका कहती है सच सच बता लाडली, क्या ये बिहारी जी दे रहे हैं इतने सारे गिफ्ट हमको? तो सेविका कह तो लाडली कहती है नहीं मुझे नहीं पता, तुम जाके देख लो नीचे। तो सेविका भाग कर नीचे जाती है, वो देखती है कि अरे ये तो मम्मी के घर पे भी गिफ्ट आ रहे हैं। फिर सेविका भाग कर नीचे जाती है, नीचे के फ्लैटों में देखती है तो नीचे के फ्लैटों में भी भैया एक दो के घर, मतलब काफ़ी लोग जो नीचे रहते हैं उनके घरों में भी गिफ्ट आ रहे हैं। तो सेविका जाके बोलती है अरे ये हमारे गिफ्ट हैं क्या आपके घर पे आ रहे हैं? तो कहे पागल हो क्या, तुम्हारे गिफ्ट हमारे घर क्यों आएंगे, हमारे गिफ्ट है ये जो भी आ रहे हैं, ठीक है ना, तुम्हारे गिफ्ट नहीं है। सेविका ये सुनकर फिर मतलब वो बहुत चिंतित हो जाती है, ये कैसे हो रहा है कि सबके घर में गिफ्ट आ रहे हैं।
कि मतलब जहाँ हम रह रहे हैं वहाँ आसपास जो है उनके घरों में गिफ्ट आ रहे हैं। तो ये चीज़ सोचते सोचते ना सेविका फिर से हमारी लाडली श्यामा से पूछती है कि लाडो बता ना कि ये गिफ्ट कहाँ से आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं? तो वो कहती है मुझे नहीं पता, तुम जाके देख लो। तभी ना थोड़ी देर दूर जो है सेविका के मन में आता है क्यों ना मैं वृंदावन जाके देखूँ कि ये लोचा क्या है, मतलब ये गिफ्ट आ कैसे रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं। तो सेविका जो है जाती हैं, लेकिन वो रास्ते में क्या देखती हैं कि हमारी लाडली श्यामा जो है सारी, मतलब इतनी सारी पब्लिक है, सबको गिफ्ट बांट रही है हमारी लाडली, यानी कि हमारी लाडो सभी को खूब सारे गिफ्ट जो है बांटे जा रही है, बांटे जा रही है। तो सेविका कहती है ओहो, तो बात ये है, यानी कि हमारी लाडली श्यामा बांट रही है सबको गिफ्ट, और मेरे को लग रहा था ठाकुर जी बांट रहे हैं, ठीक है, और चलो कोई बात नहीं लाडो तू यहाँ बांट, मतलब वो मनी मन में विचार करती है और सीधे खुद उठकर वृंदावन चली जाती है। तो सेविका जो है वृंदावन जाके देखती है कि चलो मैं तो सोच रही थी कि हमारे बिहारी जी गिफ्ट देते हैं, लेकिन हमारी तो श्यामा देती है, चलो कोई बात नहीं। लेकिन जैसे ही वो मंदिर में एंटर करती है सेविका, वो क्या देखती है कि हमारे जो लाला हैं वो बैठे हुए हैं, साथ ही उनके कान में एक पेन लगा हुआ है हमारे लाला के। ठीक है जी, ध्यान से सुनिएगा ये सारा, क्योंकि इसी में आप सबके बहुत से प्रश्न जो है मिलेंगे आपको, ध्यान से सुनिएगा। उनके कान में एक पेन लगा है, हाथ में जो है एक बड़ी सी पुस्तक लगी हुई है, साथ ही बगल में एक बुज़ुर्ग से मुनीम बैठे हुए हैं, ठीक है, और वो आपस में ये दोनों जो है बात कर रहे हैं, और आंखों पर भी एक चश्मा सा है जिसको नीचे किया हुआ है, ठीक है। और उसमें से हमारे कन्हैया को ये बात मालूम है कि सेविका उनको देख रही है, लेकिन फिर भी वो ऐसे दिखा रहे हैं जैसे कि उन्होंने सेविका को देखा ही नहीं है। और दोनों आपस में वो और हमारे कन्हैया जो है मुनीम से बार बार बोल रहे हैं, हाँ ये लिखो, इधर लिखो, ऐसे ऐसे लिखो, यहाँ लिखो, अरे ये लिखो, मतलब गुपचुप गुपचुप वाली बातें मुनीम में और बिहारी जी में चल रही है। <laughs> मुझे ना ये लीला पे बहुत हंसी आ रही है बार बार, लेकिन मैं आपको पूरा कोशिश कर रही हूँ कि आप पूरा वो चीज़, पूरा दृश्य महसूस कर सकें। और वहाँ पर दोनों जो हैं और टेढ़ी आँख से जो है हमारे कन्हैया जो है सेविका को भी देख रहे हैं कि अच्छा ये देख रही है, और उसको दिखा दिखा के और बोल रहे हैं अब ये लिखो ज़रा मुनीम जी, ये लिखो, अब ज़रा ये लिखो। और वो मुनीम शब्द भी नहीं बोल रहे हैं, ये याद रखिएगा। मैंने यहाँ पर मुनी मुनीम जो शब्द संबोधित किया है वो इसलिए किया है ताकि आपको पता चल जाए कि मुनीम उनको बोला जाता है जो अकाउंटेंट्स का काम करते हैं, राइट, जिसको शुद्ध हिंदी भाषा में मतलब हम लोग बोलते हैं, तो वो उसका काम करते हैं। बाकी ये कौन है वो भी मैं बताऊंगी आपको, लेकिन वो बुजुर्ग बुजुर्ग है और वो पता नहीं कब से जो है लिख रहे हैं कान्हा जी का, और कान्हा जी उस पर लिखवाए जा रहे हैं, कभी सोचते हैं, कभी विचार करते हैं, माथे पे हाथ मारते हैं, फिर वो हाथों से कुछ इशारे करते हैं सोचने का, अरे इसका इतना लिख देना, इसका इतना, ऐसे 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 करके वो सब लिखवाने पे लगे हुए हैं। तभी सेविका जो है जल्दी से वहाँ जाती है तो आ जाके बोलती अच्छा तो आप यहाँ पर ये कर रहे हैं, मैं देख रही थी बहुत देर से। तो तभी हमारे कान्हा जी बोलते, अरे तुम कैसे आ गई, तुम कैसे आ गई? और कान्हा जी जो है उस पुस्तक को छिपाने लगते हैं हल्का सा। तो सेविका कहती, पहले बताओ कि आप ये कर क्या रहे हो, मुझे बताओ, मुझे देखना है। मैं तो वो सोच रही थी कि ठाकुर जी यहाँ पर बहुत सारे गिफ्ट बांट रहे हैं, हमारे घर में इतने सारे गिफ्ट आ रहे थे और आप ये गिफ्ट तो आप तो बांट ही नहीं रहे थे वो गिफ्ट, वो तो हमारी लाडली मेरी मैया बांट रही है, यानी कि हमारी राधा रानी, और मैं तो सोच रही थी कि आप गिफ्ट बांटते हो। तो तभी कान्हा जी कहते हैं, अरे नहीं नहीं, मैं ज़रा ये लिखवा रहा हूँ, ज़रा उधारी हो रही है ना, उन सब की उधारियाँ लिखवा रहा हूँ। ठीक है मुनीम जी, आप ये लिखो, ये लिखो, इनका लिखो, इतना इतना हो गया, इतना लिखो, इतना लिखो। तो सेविका कहती अच्छा तो ये बात है, आपने सबसे पहले तो हमारा घर भी जब्त कर लिया, हर किसी की प्रॉपर्टी आपने जब्त करके रख रखी है, और अब आप उधार भी लिख रहे हो, मतलब किस किस को आपने उधार दिया है बताना ज़रा। तो कान्हा जी कहते हैं, देखो सारी दुनिया पर ना मेरा उधार चल रहा है, ठीक है, सबसे पहली बात तो सब पे मेरा उधार है, मैं एक एक का नाम नहीं बता सकता, लेकिन हाँ जो मुझसे माँगता है मैं उनका लिख लेता हूँ। तो सेविका कहती, इसका मतलब आपने हमको जो जो दिया है वो सब आप यहाँ लिख रहे हो? बोले लिख भी रहा हूँ और ब्याज भी लिख रहा हूँ, खाली लिख नहीं रहा हूँ, ब्याज भी साथ में लिख रहा हूँ। तो सेविका बोली, हे भगवान, आप कितने बड़े लुटेरे हैं, आपने पहले तो घर भी और प्रॉपर्टी के पेपर भी आपने रख रखे हैं, अब आप जो देते हो उसको भी आपने लिख रखा है और आप उसकी ब्याज भी लेते हो, और साथ में अब मुझे समझ में आया, अब मैं सबको बताऊंगी कि आप क्या करते हो। आप जो है पहले तो आप चोरी करते थे, माखन ही चुराते थे, अब तो आपने प्रॉपर्टी के पेपर भी चुरा लिए और अब आपने जो है उधार भी आप लिखते हो, लोगों को लगता है आप बड़ी कृपा कर रहे हो, है ना, लेकिन आप कृपा नहीं कर रहे हो, आप तो ब्याज भी ले रहे हो कान्हा जी। तो कान्हा जी बोले, रुको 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 रुको, तुम इतना मत बोलो, ठीक है ना। और दोनों में खूब घमासान युद्ध चल रहा है वार्तालाप का। कान्हा जी भी खूब इधर उधर के चेहरे बना बना कर खूब सारी बातें कर कर के खूब सारे उलाहने जो है सेविका को दे रहे हैं और कह रहे हैं, तुम इतनी बातें मत बनाओ, तुम तो वैसे भी लाखों वर्षों से जो है ना मेरी कर्जदार हो, तुम पर इतना कर्ज है मेरा, तुमको वो सारी उधारी जो है तुमको जब तक चुक नहीं जाएगी तब तक तो तुमको जो है मेरी बात माननी पड़ेगी। तो कान्हा जी कहते हैं, तो सेविका कहती है, अच्छा तो ये बात है, यानी कि आप जो हमें दे रहे हो वो दया में नहीं दे रहे हो। अब मुझे समझ में आया कि पहले आप देते हो, मोह माया में फंसा देते हो और फिर कहते हो मोह माया से प्यार मत करो। फिर आप, अब मेरी समझ में आया, आप दुनिया से तो कहते हो मोह माया से दूर हो जाओ और खुद आप मोह माया में फंसे हुए हो। ये देखो आप कितने जेवर पहनते हो, आपने कितने महंगे महंगे कपड़े पहनते हो, ये सब क्या है कान्हा जी, आप बताओ।
तो कान्हा जी कहते हैं, मैं वही तो बता रहा हूँ कि मुझसे जो माँगता है मैं उसको वो दे देता हूँ, लेकिन मुझे लिखना तो पड़ेगा उधारी भाई उसकी, तो मैं वो सारी की सारी उधारी लिखता हूँ और मैं एक भी चीज़ छोड़ता नहीं हूँ। तो सेविका कहती है अच्छा तो आप छोड़ते नहीं हो तो आप हमारा तो कुछ कम कर दो ना। तो सेविका कान्हा जी कहते हैं, तुम्हारा तुम्हारा तो मैं बिल्कुल कम नहीं करूँगा। तो सेविका कहती है, क्यों क्यों कम नहीं करोगे? तो बोले, देखो 515 सालों से जो है मैं बैठा हूँ आके और उतने सालों से मुझसे लिए जा रहे हो, तो अगर सोचो अगर मैंने तुम्हारा मैं बता दूँ तो तुम्हारा सोलहवां जन्म होता ये, और सोलह जन्म में तुमने मुझसे कितना कुछ लिया है, तो वो उधारी तो मुझे लिख के, मैंने लिख के रखी है और इतनी सारी चीज़ें हैं। तो सेविका कहती है अच्छा तो ये बात है, फिर आप दुख दर्द भी तो देते हो? तो कह रहे देखो जब मैं अपने भक्तों के मांगने पर उनको हर चीज़ देता हूँ और जब वो मुझे ब्याज नहीं देते और जब वो मुझे मतलब मेरा जो सूत है वो नहीं देते, तो भाई दुख दर्द तो उनको मिलेगा ही, तो मैं क्या कर सकता हूँ? तो सेविका बोली ये वाह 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 वाह, बड़े आए आप तो बड़े होशियार निकले, आपने तो पूरा का पूरा हिसाब बना के रखा है कि आप जो है पहले मोह माया देते हो, फिर उसके बाद दुख दर्द देते हो और फिर भक्तों से दूर। तो कान्हा जी कहते नहीं नहीं ऐसा नहीं है, मैं अपने भक्तों से बहुत प्रेम करता हूँ, क्योंकि मैं उनसे प्रेम करता हूँ इसलिए हमेशा मोह माया में नहीं रखता हूँ, लेकिन मैं देता सब हूँ, जितने की ज़रूरत होती है उतना देता हूँ, ऊपर नहीं देता हूँ मैं, स्वार्थी वाली चीज़ में नहीं देता हूँ, ठीक है। तो सेविका कहती है अच्छा तो पहले ये बताओ कि आप जो है मतलब मैं मैं तो आपसे ज़्यादा नहीं लेती। तो से कान्हा जी कहते हैं तुम तो चुप ही रहो, एक नंबर की झूठी हो, कितनी लालची हो तुम, कितना मांगती हो मुझसे, तुम्हारे तो लाखों जन्म को जन्म जो है तुम्हारे उधार है और वो सारे के सारे तुमको चुकाने पड़ेंगे, तुम्हारा पीछा ऐसे नहीं छोड़ूँगा मैं, और मैं किसी उसका भक्त का पीछा नहीं छोड़ता हूँ जो मुझसे उधार लेता है। तो सेविका बोलती अच्छा ये बात है। बोले और क्या, अरे तुम पे तो और भी कर्जा है। तो सेविका बोली अब और कौन सा कर्जा है? अरे तुम तो ब्रजवासिन की रोटी भी खाती हो, उसका भी तो तुम पे कर्ज चढ़ा है। तो कान सेविका कहती अच्छा तो ठीक है, मैं खुद रोटियाँ बना के खा लूँगी, मैं नहीं खाऊँगी उसके हाथ की रोटी। तो कान्हा जी बोले अरे धान तो मेरा ही है, धान तो खाओगी, उसका कर्जा तो चढ़ेगा। तो सेविका कहती क्या कान्हा जी, मतलब आपने तो मतलब आप सच में ना बहुत तेज़ हो, आपने ना हर चीज़ सबको फंसा के रखा है। अब मैं सबको बता दूँगी कि आपने सबको फंसा के रखा है, सारी दुनिया को, कि आप सबको देते हो लेकिन उसको लिखते रहते हो। बोले मैं पूरी एक एक चीज़ लिखता हूँ, किसको क्या क्या देता हूँ और फिर उसका बराबर का हिसाब करता हूँ। तो सेविका कहती है बताओ ना कैसे हिसाब पूरा करते हो? बोला मैं ऐसे हिसाब पूरा करता हूँ, कि मैं कहता हूँ कि तुम मुझे याद करो, मुझे प्रेम करो, मुझे लाड़ करो, और जब मुझे प्रेम लाड़ नहीं करोगे तो मैं क्या कर सकता हूँ? यही मेरा कर्जा है और यही मेरी उधारी है, और जो भक्त जो माँगता है मैं उसको दे देता हूँ, लेकिन देता उतना ही हूँ जितने की उसको ज़रूरत होती है। तो कान्हा जी, तो सेविका बोलती है अच्छा तो आपको लाड़ प्यार चाहिए? बोले और क्या, मेरा तो यही कर्ज और उधार है, मैं जो भी देता हूँ उसके बदले में यही लेता हूँ। तो यहाँ पर इन दोनों की बातें होती है। चलो इस बात में सेविका और दोनों में आपस में बात हो जाती है। तो सेविका कहती है लेकिन सुनो कान्हा जी, मैं अब आपके पास नहीं रहूँगी, आपसे अच्छी तो मेरी राधा मैया है कि वो जो है बिल्कुल भी कुछ नहीं, ना उधार लिखती है ना कुछ करती है। वो कितनी अनमोल है वो कि वो हर जगह बांटती रहती है, देती ही रहती है, कुछ भी नहीं लिखती, ना उधारी लिखती है ना सारी चीज़ें लिखती है। और मैं वहाँ जाकर ना आपका नाम बता दूँगी कि आप ऐसे करते हो। तो कान्हा जी कहते हैं नहीं नहीं नहीं, बरसाने में जाके बिल्कुल मत बोलना, वरना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी, वहाँ मेरी राधा रहती है। तो सेविका कहती है वही तो मैं बताऊँगी जाके कि लाडली ऐसा नहीं करती है और आप ऐसा करते हो। तो बोले करना पड़ता है, करना पड़ता है, तुम समझो, चलो छह खैर छोड़ो इस बात को, चलो। तो सेविका कहती है ठीक है तो मैं जा रही हूँ यहाँ से। तो कान्हा जी बोले मेरी इजाज़त के बिना तुम यहाँ से नहीं जा सकती हो, बिल्कुल नहीं जा सकती हो। तो वो बोले अच्छा मैं जाके दिखाती हूँ आपको। तो कान्हा जी कहते हैं देखो तुमको सुधारने का काम तो मेरे ही हाथ में है, तुमको तो सिर्फ मैं ही सुधार सकता हूँ, जाओ तुम जाके दिखाओ यहाँ से, तुम पैर भी रख के दिखाओ जहाँ जब तक मैं नहीं चाहता तुम कुछ नहीं कर सकती हो। तो सेविका जैसे ही मंदिर से बाहर निकलने की चेष्टा करती है तो उनके दरबान उसको जाओ पीछे, चलो पीछे जाओ, वो डर जाती है, इतने बड़े बड़े पहरेदार होते हैं। सेविका फिर उधर कान्हा जी की तरफ देखती है, फिर कान्हा जी हंसने लगते हैं, फिर कान्हा जी अपने पास बुलाते हैं इधर आओ, क्यों जाना चाहती हो? तो वो कहती क्या कान्हा जी आपने मुझे कुछ भी नहीं दिया। तो बोला इसीलिए तो नहीं दिया, तुम पहले से ही बहुत कर्जे में हो मेरे, पहले वो चुकत करो पूरा, उतना नाम जप करो, उतना प्यार करो मुझे, उतना लाड़ करो, ये बहुत बड़ी कृपा है कि मैं तुमको दिखता हूँ। तो कान्हा जी ये बात सेविका से कहते हैं। तो फिर सेविका कहती है अच्छा तो मुझे ये बताओ मुझे फिर रखोगे कहाँ, लेकिन जहाँ मैं रहूँगी वहीं हमारी फैमिली भी रहेगी। तो कान्हा जी कहते हैं हाँ मुझे पता है ना मेरे मेरे को कहाँ रखना है, तुम सबको मैं अपने दिल के पास रखूँगा। तो कान्हा जी कहते हैं कि मैं सभी को अपने दिल के पास रखूँगा। तो सेविका कहती है अच्छा तो मुझे बताओ तो दो ना कान्हा जी, प्लीज़ प्लीज़ कान्हा जी बताओ ना आप, आप हमें कहाँ रखोगे। तो कान्हा जी कहते हैं अच्छा आँखें बंद करो, चलो आँखें बंद करो। तो सेविका जो है अब जैसे ही अपनी आँख बंद करती है तो वो क्या देखती है, देखिए वो जो सीन है वो सीन दिखता है कि यमुना नदी है। यमुना नदी के पास जब देव देवरी बाबा की तरफ जाते हैं तो उस साइड को एक तट आता है और तट के उधर कोई मतलब बिल्डिंग है, मतलब बिल्डिंग बोले तो कुछ गांव और कुछ बिल्डिंग टाइप का है कुछ, और वहाँ पर एक घर से निकलते हुए सेविका अपने आप को देखती है और उनके हाथ में कुछ और साथ में कन्हैया ने हाथ पकड़ा हुआ है।
सेविका का, और सेविका वहाँ से चल के जा रही होती है और वो यमुना के किनारे किनारे चल रही होती है। तो वहीं पीछे से वो देखती है कि मैं, यानी मैं मैं भी पीछे से उस घर से निकलती हूँ। तभी सेविका आवाज़ लगाती है कि इधर आजा इधर आजा, कन्हैया यहाँ पर है। और कन्हैया को पहले मैं देख नहीं पाती हूँ, लेकिन सेविका बोलती है कि आप इसको दिख जाओ, वो नहीं दिख पा रहे हो आप उसको। तो तभी सेविका कहती है तो कान्हा जी मुझे दिखने लगते हैं। और फिर कान्हा जी जो है सेविका का एक तरफ़ से हाथ पकड़ा है तो सेविका से कहते हैं कि मैया से कहो कि मेरा हाथ इस हाथ से भी पकड़ ले। तो दोनों हाथों को हम दोनों ने पकड़ रखा है और हम दोनों कान्हा जी के साथ उस यमुना नदी के तट मतलब किनारे पे चलते जाते हैं और तारीफ़ कर रहे हैं यमुना नदी की। तो ये सीन कान्हा जी दिखाते हैं, तभी कान्हा जी उसको चुटकी मारते हैं और कहते हैं, उठो, बस इतना ही दिखाना है, बस बस बस, इतना ही। तो सेविका कहती है, वाह कान्हा जी, कितनी अच्छी जगह है, क्या हम यहीं रहेंगे? तो कान्हा जी ने बोला हाँ। मैं हमेशा तुमको यहीं रखूँगा अपने पास। और जब भी वृंदावन आती हो ना तो तुम लोग यहाँ आया करो, यहाँ पे। और कह रहे, तुम्हारे पूरे परिवार को तो मैं लाखों जन्मों तक नहीं छोड़ने वाला हूँ, हमेशा अपने पास रखूँगा। ये शब्द कान्हा जी के होते हैं। और उसके बाद सेविका कहती है, ठीक है तो अब अब मैं जाऊँ कान्हा जी? तो कान्हा जी कहते हैं, नहीं, अभी नहीं जा सकती हो, रुको। तो कान्हा जी कहते हैं, चलो, अब हो गया, अब तुम जाओ यहाँ से। ठीक है? और जाके घर जाओ सीधे अब। तो सेविका जाने लगती है। अब सेविका को वो जो द्वारपाल हैं वो रोकते नहीं हैं तो अब ना सीना तान के सेविका कहती है, मुझ पे ना कान्हा जी का बहुत उधार है, ठीक है ना? रोकना नहीं मुझे, बहुत उधार है। और <laughs> इस शब्द को बोलते बोलते वो बहुत तन और बहुत घमंड में होके जा रही है कि मुझ पे कान्हा जी का बहुत उधार है, ठीक है ना, मुझे रोकना नहीं। और पीछे फिर कान्हा जी कहते हैं, और फिर कान्हा जी इशारे करते हैं हाँ हाँ ठीक है ठीक है, जाओ जाओ, अब तुम जाओ। <laughs> तो इस प्रकार ये सुंदर सी लीला मेरे प्यारे से लाला ने आज दिखाई है और आज दो चीज़ और हुई है। एक स्वप्न मुझे और सेविका को दोनों को सेम सेम आया है और समय होगा तो मैं ज़रूर बताऊंगी क्योंकि इसको पोस्ट करने में ही काफ़ी समय लग जाता है कभी कभी और फ़ोन भी पता नहीं क्या हो जाता है मतलब बहुत मुश्किल होता है वीडियोस को, पूरी लॉन्ग वीडियोस जाने में। सबसे पहली चीज़ तो ये और आज एक बहुत ही स्पेशल कि आज मेरे कन्हैया ने मुझे बहुत ही दिव्य दर्शन दिए हैं और मैं इस बात से इतनी खुश हूँ, इतनी खुश हूँ कि वो सीन मेरी आंखों से नहीं निकल रहा है। बहुत ही सुंदर सा दृश्य है, वो भी मैं बताऊँगी। और एक और एक साक्षात लीला भी की आज मतलब कई चीज़ें हुई हैं तो मैं बहुत आनंदित हूँ और बहुत खुश भी हूँ। ये सब सब कन्हैया का आशीर्वाद है हमारे कान्हा जी, न जाने कितने जन्मों का ये फल है कि हम, हमारे लिए मैंने कहा ना ये स्वप्न नहीं होते हैं, हमारे लिए ये हकीकत और रियल होता है। और आप सब बहुत सौभाग्यशाली हैं कि आप सब ये सुन पाते हैं। और आज की इस लीला का मतलब आप समझ जाइए, वो मैं बता देती हूँ। सबसे पहले तो जो कान्हा जी ने कहा है, देखिए जो कान्हा जी को प्रेम करते हैं, कान्हा जी हर इंसान की हर ख्वाहिश को पूरी करते हैं जो जायज़ होती हैं।
यानी जो उचित होती हैं, अनुचित चीज़ नहीं। जो प्रभु जानते हैं कि वास्तव में एक मानव को किस चीज़ की आवश्यकता है, वो ज़रूर उसको प्रदान करते हैं। लेकिन मनुष्य कैसा है, वो लालची हो जाता है, वो ऐसी चीज़ें भी प्रभु से मांगने लगता है जो कि उसके व्यर्थ की है, सिर्फ वो मतलब सच में सिर्फ इच्छाएँ हैं, वो वास्तव में ज़रूरत नहीं है। तो ऐसी चीज़ें जब हम प्रभु से मांगते हैं तो कभी-कभी प्रभु ऐसा नहीं है, प्रभु तो हर चीज़ देने के लिए तैयार है, ठीक है, लेकिन वो हमारा मन भाव भी देखते हैं। तो सारी दुनिया पर उनकी कृपा है, तो सारी दुनिया उनकी कर्जदार है और उसका लेखा जोखा जो प्रभु ने बोला है कि मैं लिखता हूँ और उसके फेवर में प्रभु को क्या चाहिए, तो ये समझ जाइए कि जो जो प्रभु की आज कृपा दृष्टि पा रहे हो, तो हम सब प्रभु के शुरू से भक्त रहे हैं। कहीं ना कहीं प्रभु ने हमें गलतियाँ करने से बचाया है, कुछ ने गलतियाँ की हैं, उन गलतियों से भी छुटकारा दिलाया है। आज भी हम पाप कर रहे हैं और उन पापों से छुटकारा पाने का एकमात्र साधन है और वो है प्रभु को प्यार करना, उनका स्मरण करना, उनको याद करना, उनको लाड करना। आप समझ रहे हैं? आज सबके पास समय है, आप प्रभु को मिलिए, प्रेम करिए उनको। और उन्होंने एक चीज़ और बोली है अपनी लीला में कि ये मेरी मर्ज़ी है कि मैं कब किसको कितना दूंगा और कितना मैं बिल्कुल बंद कर दूंगा, मैं कब लीला दिखाऊंगा और कब लीला नहीं दिखाऊंगा। तो किसी ना तो मनुष्य के हाथ में है, ना मेरे हाथ में, ना सेविका के हाथ में है, ना ही किसी और के हाथ में है कि प्रभु ये लीलाएं रोज़ दिखाएंगे या कभी-कभी दिखाएंगे या ज़रूरत होगी तब दिखाएंगे। ये वही जानते हैं, हम उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, इसके सिवा कुछ नहीं कर सकते। और वो जानते हैं अगर हम सेवा को बहुत अच्छे ढंग से कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता आने वाले समय में प्रभु को ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि प्रभु ये सब चीज़ें हमें सिखाने के लिए ही कर रहे हैं। और जब सीख जाएंगे तब प्रभु देखते रहेंगे। उन्होंने आपको एक ज़रिया दिया है कि आप बहुत सी चीज़ें सीख रहे हैं, हमें ज़रिया दिया है, हमको बताया और वो चीज़ें हमने आप तक पहुंचाई। ये जो चीज़ें हो रही हैं, कैसे हो रही हैं, इसका ना तो मेरे पास उत्तर है, ना मैं जानती हूँ। मैं सिर्फ इतना जानती हूँ ये सब सब प्रभु कृपा से हो रहा है और ये प्रभु ही चाहते हैं जो हमने इतना कुछ किया है। या आगे आप सबको सीखने को मिल रहा है कि प्रभु आपसे चाहते क्या हैं। प्रभु धन दौलत ऐश्वर्य भी देते हैं, लेकिन उन्होंने जब ऐश्वर्य वाली वो लीला भी याद रखिएगा, एक एक लीला उन्होंने स्पष्ट करके बता दी है। अब बहुत सारे भक्तों ही कहते हैं कि लीलाएं बहुत अच्छी अच्छी बात है कि लीलाएं देखिए प्रभु दे रहे हैं, ठीक है, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बहुत बड़ी बात है। मैं कहती हूँ ना ग्रंथों में ना पुराणों में, मतलब न जाने कितनी लाखों लीलाएं होती होंगी, हमारे साथ तो ये स्पष्ट लीलाएं हैं और इन लीलाओं का जो श्रेय है ये सब न जाने हमारे कौन से पुनर्जन्मों का फल हमें प्रभु दे रहे हैं और उसका श्रवण भी इतने सारे भक्तों को मिल रहा है, सीखने को मिल रहा है। प्रभु जो करें उनके हर एक उनके कहे शब्दों का आप रिस्पेक्ट करिए, आदर करिए, सम्मान करिए, क्योंकि जब आप सम्मान करेंगे तभी हमें सीखने को मिलेगा। और सीखते हुए प्रभु क्या कर रहे हैं, ये तो उन्होंने स्पष्ट बोल ही दिया है कि वो कहाँ पे विराजित हैं और कहाँ नहीं होते। तो आप सभी को एक तो उन्होंने ये बताया, दूसरा उन्होंने जो ये दृश्य दिखाया कि मैं अपने समीप रखूँगा, तो हो सकता है भविष्य में कभी कान्हा जी हमको पूर्ण रूप में, देखिए ब्रजवासन तो मैं पहले से ही हूँ, पैदाइशी रही हूँ, अब इतना तो बोध नहीं था, ज्ञान नहीं था, वो जाके अब मिला। साथ ही अब प्रभु शायद वृंदावन में, मुझे नहीं पता है, देखिए कितने वर्ष लगेंगे, कितने साल, मैं कुछ नहीं जानती हूँ। आप सब इस चैनल से जुड़े रहेंगे तो शायद ये भी पता चले कि कब क्या होगा, क्योंकि अगर मुझे पहले से पता होता तो मैं आपको वो भी बता देती, मुझे तो खुद ही कुछ नहीं पता है मैं कब हूँ कब नहीं हूँ, कुछ नहीं पता है। लेकिन ये जो चीज़ जो चल रही है, ये सब मुझे ऐसे लगता है कि मैं इस दुनिया में हूँ ही नहीं, मैं इस दुनिया को नहीं समझ पाती हूँ। मतलब कि मुझे ये लगता है ये अलग दुनिया है जो मैं जी रही हूँ, यकीन मानो, क्योंकि ऐसे स्वप्न लीलाएं, ऐसे दर्शन, आप सोती हूँ तो मन करता है कि फिर सोती रहूँ, क्यों आज सुबह से जब सपना देखा तब से सोच रही हूँ मैं जल्दी से काम करके सो जाऊँ, आज लाला क्या कहेगा। तो ये जो चीज़ें हैं बहुत अलग हैं, काम भी करना है, जीविका भी चलानी है, घर गृहस्थी भी देखनी है, बच्चों का लालन पालन भी करना है, सारी चीज़ करते हुए ये प्रभु की ही महान कृपा है। आज मैं क्या बताऊं क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, लेकिन लेकिन बहुत दिव्य है, हर चीज़ बहुत दिव्य है, बहुत बहुत दिव्य है। तो आप सबको भी आशीर्वाद मिला है और आप सब भी प्रभु के कर्जदार हैं, सब उधारी लेके बैठे हुए हो आप सब भी, ठीक है। अब उनकी उधारी चुकाने का तरीका समझ आ गया, खूब लाड लड़ाओ उनको, खूब प्यार करो, और जो भी कर्जदारी रह जाएगी तो फिर दुख तो झेलना ही पड़ता है, है ना। तो अब आप किसी को बोल नहीं सकते कि हमको दुख क्यों मिलते हैं। जितने भी इंसान रो रहे होते हैं ना कि हमको दुख क्यों मिल रहे हैं, क्यों मिलते हैं, तो देखिए हमने त्रुटियां करी हैं, कहाँ कहाँ करी हैं, अब खुद अपने आप निकालो उनके उत्तर। कितने सारे मेरे पास प्रश्न आते थे कि इतनी भक्ति करने के बाद भी या हमने जो है इतने कष्ट कैसे मिल जाते हैं, कि देखिए हमने किसी न किसी जन्म में प्रभु के इतने कर्ज को हम भूल गए। और उनका कर्ज उतारने का तरीका क्या है जी, उनको खूब सारी भक्ति, उनको बहुत सारा प्रेम देना और मन से ईर्ष्या को हटा देना। आपको मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगी, एक ही वीडियो में तो बहुत सारी चीज़ नहीं हो पाती। कान्हा जी ने स्पष्ट कहा है, मैंने कल ही उन मतलब ये चीज़ जो है सामने आई मेरे, कि जब हम दोषों को ढूंढने लगते हैं किसी भी व्यक्ति के, तो उस व्यक्ति के पाप भी हमारे जीवन में आ जाते हैं। समझ में आया? तो आप दोषों को न ढूंढकर आप अच्छाइयों पर ध्यान दो, ताकि आपको जीवन में सिर्फ अच्छाइयाँ प्राप्त हों।
ठीक है जी, ये बहुत बड़ी बात बोली है, इस बात पर ध्यान दीजिएगा। ये सब प्रभु आदेश हैं, उन पर ध्यान देकर अपने जीवन को बहुत सुंदर बनाइए। छोटे से सरल जीवन, साधारण जीवन को, नॉर्मल जीवन को बहुत ही दैवीय मतलब तरीके से आप बना सकते हैं आपके जीवन को। हर वक्त हर्ष का, उल्लास का माहौल रहेगा। खाना भी खाओ, अच्छे वस्त्र पहनो, प्रभु को प्रेम करो, आराम से सोओगे तो स्वप्न भी इतने सुंदर सुंदर आएँगे, है ना? तो खूब प्रेम करो, खूब सारी आशीर्वाद कान्हा जी की तरफ से। और देखो आज तो मेरे लाला ने इतने सुंदर दर्शन दिए ना, मैं जैसे ही फ्री हूँ, मतलब फ्री क्या, ये वीडियो चला जाएगा ना उसके बाद देखती हूँ, क्योंकि एक साथ दो तीन वीडियो नहीं अपलोड हो पाते मेरे फ़ोन से। ठीक है जी, तो खूब सारा प्यार, राधे राधे।